नमस्कार दोस्तो पॉलिटी पीच में आप सब का स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगी कि आखिर क्यों हम जैसा बनना चाहते हैं वो ना बन कर कुछ और बन जाते हैं दोस्तो जीवन में हर ब्यक्ति सफल बनना चाहता है लेकिन सफल बनने के लिए आपको अच्छे बिचारों को अपनाने की जरुरत है गौतम बुद्ध के उपदेशों से आपके जीवन में सखारात्मत बदलाव आते हैं और इससे आपका जीवन बदल जाता है यही कारण है क कि बुद्ध के विचारों को सुखी जीवन का सुत्र कहा जाता है सफल बनने के लिए हर ब्यक्ति का अपना एक लक्ष पहले से निर्धारित होता है और वह उसी के अनुरूप काम करता है लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आप जो बनना चाहते हैं वैसा नहीं बन पाते हैं सायद उनकी किस्मत में ही यही लिखा होगा वही कुछ लोग अपनी किस्मत को खराब कहने लगते हैं और कुछ लोग यह मानकर संतोस्ट हो जाते हैं वह इसे डिजर्ब ही नहीं करते थे लेकिन इसका असली कारण कुछ और ही होता है गौतम बुद्ध की इस कहानी से जानत और उतनका इंतिजार कर रहे थे गौतम बुद्ध आये लेकिन बीना कुछ कहें ही चले गए बुद्ध के इसा बेवहार देख सभी हैरान रहे गए लेकिन किसी ने उनसे कुछ कहा ही नहीं अगले दिन फिर से सभा का आयोजन हुआ लेकिन आज सभा में उपस्तित लोगों की संख्या घटकर असी हो गई आज भी बुद्ध ने एसा ही किया वे सभा में आये लेकिन बीना कुछ बोले चले गए आज भी लोग हैरान हुए लेकिन बुद्ध से किसी ने कुछ नहीं कहा अगले दिन फिर से सभा का आयोजन हुआ और लोगों की संख्या घटकर 50 हो गई बुद्ध फिर से सभा में आया और बिना कुछ बोले ही चले गए। आज भी बुद्ध से किसी ने कोई प्रस्म नहीं किया। अगले दिन फिर से सभा का आयोजन हुआ और इस बार लोगों की संक्या केवल 30 थी आज भी बुद्ध बिना कुछ बोले मुस्कुरा कर चले गए आप कहानी को पढ़ते हुए इरिटेट हो गए होंगे और सोच रहे होंगे कि आखिर बुद्ध को कुछ बोलना नहीं तो बार सभा का आयोजन क्यों हो रहा है ठीक इसी तरह सभा में मुझूद लोगों को गुस्सा आ रहा था लेकिन इसका जबाब जानने के लिए आपको धैर रखना होगा अगले दिन फिर से सभा का आयोजन और आज सभा में किवल 15 लोग ही उपस्थित रहे लेकिन आज गौतम बुद ने जिन 15 लोगों को उपदेश दिये वे उनके भिप्षू बन गए और इन लोगों ने आगे चलकर बुद के ज्ञान को अलग-अलग दिसाओं में फैलाया एक बार इन लोगों ने बुद्ध से प्रस्ण किया कि सभा का आयोजन होने के बावजोद भी आप क्यों कई दिनों तक बिना बोले ही चले जाते थे खुद ने उतर दिया मैं उन लोगों के खोज में था जो लायक हो सभा के पहले दिन कौँ से भी ज्यादा लोग थे लेकिन उन में से ज्यादा तर लोगों को मेरे उपदेश से कुछ मतलब नहीं था इसके बाद जो लोग अगले दिन आये उन्हें भी मेरे उपदेश से कोई मतलम नहीं था वो तो केवल इसलिए आये थे क्योंकि वो देखना चाहते थे आखिर सभा में होता क्या है लेकिन मुझे एसे लोगों की तलास थी जो मेरे ग्यान को जन जन तक परुचाए मैं कई दिनों तक इसलिए बीना बोले चला गया क्योंकि मैं यह देखना चाहता था कि आखिर वो कौन लोग है वो सच में मेरे उपदेश को सुनना चाहते है और जिन्हें वास्तों में ग्यान पाने की पास थी एसे लोग ही रोज आये गौतम बुद कहते हैं कि जिनके भीतर धैरे था उन्हें मुक्ति का मार्ग मिला और जो लोग जल बाजी में थे वो आज घर पर बैठे हुए हैं बुद कहते हैं कि जिन लोगों में धैरे का गुण होता है वे जीवन में कुछ भी पासकते हैं फिर चाहे आपका लक्ष कुछ भी हो बिना धैरे के कोई भी सफलता के लक्ष तक नहीं पोच सकता धैरे को कैसे बढ़ाएं आज भाग दौर भरी जिंदगी में लोगों में धैरे नहीं है सभी में जल्दबाजी और सिग्र अति सिग्र किसी कार्य को करने की खोड मची है लेकिन गौतम बुद्ध बताते हैं कि अपने भीतर धैरे को कैसे बढ़ाएं बुद्ध केते हैं कि निरंतर अभ्यास से हम अपने भीतर के धैरे को बढ़ा सकते हैं यानि आप जो भी बनना चाहते हैं, उसके लिए धैर की आवस्यक्ता है। दोस्तों वीडियो को लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि एसे ही वीडियो आप लोगों की दे लेकर आती रहूं। फिर कल मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक हसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, आपका समय सुब हो, धन्यवाद।